Hello friends, welcome to my channel. अभी मॉर्निंग का टाइम है, सुबह के छः बज रहे हैं और मैं आप लोगों से अपना सुबह की जो दिनचर्या होती है मेरी, उसे मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। मेरा काम सबसे पहले मेरे आंगन को झाड़ू करने से स्टार्ट होता है। मैं सबसे पहले अपने आंगन को झाड़ू लगाती हूँ और अभी सुबह का टाइम है तो हमारे घर के बगल में ही मंदिर है, तो वहाँ से भक्ति गीतों की आवाज़ आ रही है। सुबह पाँच बजे से ही मंदिर में भक्ति वाले गीत बजने लगते हैं, जिससे नींद भी जल्दी टूट जाती है और भक्ति गाने सुनकर मन को बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ मेरा आंगन झाड़ू करने का काम ख़त्म हो गया है। अब मैं सारे कचड़ों को उठा लेती हूँ और यहाँ पर मैं अपने चूल्हे को जला रही हूँ। मैं चावल चूल्हे पर ही पकाती हूँ और मेरा जो चूल्हा है वो आंगन में खुले आसमान के नीचे में है, तो इसलिए बरसात में बारिश होने पर चूल्हा भीग जाता है, तो मैं बरसात में चूल्हे के बने खाने का मज़ा नहीं ले पाती हूँ। इसलिए मैं कोशिश करती हूँ कि ठंड के मौसम में चूल्हे पर ही खाने बनाऊँ और ठंड के मौसम में चूल्हे के पास आग तापते हुए खाना बनाना बहुत अच्छा लगता है। और मैंने चूल्हे में चावल पकाने के लिए पानी गर्म होने के लिए दे दिया है और हम लोग इसे अपनी भाषा में अधन चढ़ाना बोलते हैं। और अब मैं अपने घर को झाड़ू लगा लेती हूँ। और यहाँ पर मेरा पानी गर्म हो गया था, तो मैं यहाँ से एक गिलास गर्म पानी अपने हस्बैंड के लिए निकाल लेती हूँ। उनका सुबह सुबह गर्म पानी पीने का आदत है, तो मैं एक गिलास निकाल कर रख लेती हूँ और उसके बाद मैं धुले हुए जो चावल है उसे डाल देती हूँ। चावल डालने के बाद मैं इसी बर्तन के ऊपर पानी भी गर्म होने के लिए दे देती हूँ और जब चावल खौलने लगते हैं तो उसके भाप से ये पानी भी गर्म हो जाता है। और हमारे यहाँ सभी कोई को गर्म पानी पीने का ही आदत है, तो इसलिए मैं इस तरह से करके पानी गर्म कर लेती हूँ।
उसके बाद मैं अपने किचन आ जाती हूँ सुबह का चाय बनाने के लिए और मैं सुबह का चाय बना लेती हूँ और सभी कोई को देने के बाद खुद भी पी लेती हूँ। और मेरे चावल पक गए थे तो मैं इसी चूल्हे में पालक और पत्ता गोभी को भाप लगाने के लिए चढ़ा देती हूँ। मेरे चावल पकने के बाद आग बहुत अच्छे जल रहे थे तो मैंने सोचा कि इसी में ही साग को बना लेते हैं। साग जब पक जाते हैं तो मैं उसे एक थाली में निकाल लेती हूँ और छौंका लगाने के लिए मिर्च, लहसुन और प्याज को काट लेती हूँ और उसके बाद साग को छौंका लगा लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने एक और सब्ज़ी काट ली है, इसे मैं अपने किचन में ही गैस के चूल्हे पर ही बनाऊँगी। और यहाँ पर मैं जब तेल गरम हो जाते हैं तो मैं उसमें कटे हुए प्याज, मिर्चा और लहसुन को डाल देती हूँ और उसके बाद में साग को छौंका लगा लेती हूँ। और इधर मैं अपने किचन में आ गई हूँ। यहाँ पर मैंने आलू, सेमी और टमाटर को काट लिया है और इधर तेल मेरे गरम हो जाते हैं तो उसमें मैं प्याज और मिर्चा को काट कर डाल देती हूँ और उसके बाद सब्ज़ी को भी डाल के चला लेती हूँ। मैं इसका मसाला वाला एक सिंपल सा सब्ज़ी बना रही हूँ, ग्रेवी वाली। और सब्ज़ी जब मेरे पक जाते हैं तो उसमें मैं सरसों, जीरा, काली मिर्च मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट मैंने सिलवटे में तैयार करके रखा था, उसे मैं डाल देती हूँ और हल्दी और एक चम्मच मिक्स मसाला भी डाल देती हूँ और उसके बाद में इसे अच्छे तरह से पका लेती हूँ। और कटोरे में कुछ मसाले भी रह जाते हैं तो उससे मैं पानी मिला के अच्छे से चला के डाल देती हूँ सब्ज़ी में और अच्छी तरह से पका लेती हूँ। और इधर सिलवट्टे में मैं धनिया पत्ता का चटनी भी पीस लेती हूँ। और मेरी सिंपल सी आलू सेम की ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है और इसमें मैं थोड़े से धनिया पत्ता ऊपर से डाल देती हूँ और इसे चला लेती हूँ और मेरा सब्ज़ी रेडी हो गया है। और इसके बाद मेरा लास्ट काम रोटी बनाने का रह जाता है। मैं तवे पे गरम गरम रोटियाँ सेक लेती हूँ और ये सब काम ख़त्म करने में मुझे कम से कम दो से ढाई घंटे लगते हैं और इसी तरह से मैं अपने किचन के सारे काम सुबह के निपटा लेती हूँ।
और इसी तरह से मैं सभी रोटियों को सेक लेती हूँ और उसके बाद मेरे किचन का सारा काम ख़त्म हो जाता है। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे। Thank you.